Hello guys, welcome to special education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Special Education. सो जैसा कि आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हो, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेके आऊँ जो कि है आप लोग की कांस्टेबल फायरमैन से रिलेटेड, ठीक है। और बम्पर वैकेंसीज निकली है and this is your government job. इसके अलावा टोटल नंबर ऑफ पोस्ट देख सकते हो आप, लगभग ये कह सकते हो कि बारह सौ के आसपास आप लोगों की वैकेंसीज निकली है। सैलरी आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन लेकर सत्तर हज़ार रुपये तक का आपका सैलरी का स्ट्रक्चर है। बाकी इसमें जो अप्लाई करना है कैंडिडेट को वो ऑनलाइन अप्लाई करना है, ठीक है। बाकी चीज़ें मैं आप लोगों को वन बाय वन करके डिटेल में बताऊंगा, बट उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया then please do subscribe the channel, also press the bell icon so you can get all the latest update from our channel. तो चलिए दोस्तों, अब हम मूव करते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की। उनतीस जनवरी दो हज़ार बाईस को ये वाला नोटिफिकेशन आया था एंड जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की वो है चार मार्च दो हज़ार बाईस एंड इसमें अप्लाई कैंडिडेट को ऑनलाइन करना है, ठीक है। तो अभी आप लोगों के पास काफ़ी टाइम पड़ा है अप्लाई करने के लिए, बट मैं रिकमेंड करूँगा आप लोग लास्ट डेट का वेट मत करना। अब बात करते हैं हम लोग पोस्ट की। तो कांस्टेबल फायर की पोस्ट है आपकी और ये मेल कैंडिडेट के लिए, ठीक है। फीमेल कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम एज आपकी एटीन इयर्स होनी चाहिए, मैक्सिमम ट्वेंटी थ्री इयर्स। अगर आपकी एज अठारह से लेकर तेईस साल के बीच में है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। बाकी कैंडिडेट को एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा as per the government rules and regulation category wise. Fees की बात करें तो जनरल कैटेगरी जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स, ओबीसी कैंडिडेट्स और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो सौ रुपये है। बाकी S C S T E S M candidate के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है अप्लाई करने की। सैलरी की बात करें तो दोस्तों जो आपको सैलरी स्ट्रक्चर मिलेगा वो लेवल थ्री के अकॉर्डिंग मिलेगा। यहाँ पे आप लोग सैलरी का स्लैब दे सकते हो, ठीक है। एंड इसके अलावा अप्लाई आपको ऑनलाइन करना है, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। जॉब लोकेशन आपकी ऑल ओवर इंडिया रहेगी, सेंट्रल लेवल की ये वाली जॉब है। एंड लास्ट डेट आपकी चार मार्च दो हज़ार बाईस। कैंडिडेट का जो सिलेक्शन होगा, candidate will be selected based on the P E T, P S T और written exam, then document verification and medical exam. Qualification में इन्होंने बारहवीं क्लास मांगी है। अगर आपने बारहवीं क्लास पास कर रखी है, इंटरमीडिएट या इसकी इक्विवेलेंट कुछ भी कर रखी है, ग्रेजुएशन भी कर रखी है, तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। एंड ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है आप लोगों का, इसको डाउनलोड करके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, इसको डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ के फिर अप्लाई करना। CISF में आप लोगों की वैकेंसीज निकली है एंड ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हो तो इस लिंक पर जाके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। तो ये थी कंप्लीट डिटेल, और कोई डाउट्स हो तो पूछ लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।